नमस्कार, आज मैं आपको बताओंगा, पुल-Push-Drive के बारे में, यानि की थ्री-फेस लोको में, पुल-Push-Drive काम में लाई जाती है, तो इसके बारे मैं आज डीटेल में आपको बताऊंगा, पुल का मतलब होता है खीचना, और पुस्ष का मतलब हता है धक्का मारना तो यहां पर जो ड्राइव का मेला जित एक बोगी यहां पर खीचती है और दूसरी बोगी धक्का मारती है तो कैसे उसमें मेकेनिजम काम करता है वो आज अपन देखेंगे तो जैसे कि अपन सप्लाई देते हैं ट्रांसफार्मर के के द्वारा और ट्रेक्शन मोटरों को ट्रेक्शन मोटरों के साथ में लगा हुआ है यह एक्सल एक्सल बॉक्स है और इसके साथ में एक्सल कनेक्टेड एक्सल के आप ट्रेक्शन मोटर हैं तो ट्रेक्शन मोटरों के साथ जो गियर लगा वह एक्सल को चलाता है और इस एक् बोगी से कनेक्ट हुआ, तो ट्रांस्टविशन यहां से ट्रांसफर हुआ, ट्रांसफर हुआ ऐक्सल, एक्सल से विलसेट गाइड रोड के द właściwie द्वारा, लोको कि बोगी पर, इस बोगी को पूरे साथ में लेके चलेगा, और यह सभी विलसेट गाइड रोड सभी जोड़ा हुआ है बोगी को लोको की बोड़ी के साथ यह ट्रेक्शन लिंक जुड़ा हुआ है वापस लोको की बोड़ी के साथ तो यह जो यह लोको की बोगी बताई इधर लाओ यह लोको की बोड़ी है और यह लोको की बोड़ी हो इस बोड़ी को सुपर स्ट्रक्चर भी क तो लोको को यह पुल क्यलाएगा, यानि कि खीच रहा है, इसी परकार जब दूसरी बोगी पे जाएंगे, जैसे यह रियर बोगी है, इस बोगी पे जाएंगे तो इस बोगी वाली तीनो ट्रेक्शन मोटरे हैं, विल सेट गाइड़ के थूरू, पूरा का पूरा बोगी को स विल सा जुड़ा हुआ है यां पे, तो इस बोडी को साथ में लेकर चलता है, तो यह पीछे वाली जो रियर बोगी है, वो पुश करेगी, तो इस परकार ट्रेक्शन मोटरे हैं, पूल पूश ड्राइव के लाती है, और थ्री फेस लोकों में, सभी थ्री फेस लोकों में इसी परकार की ड्राइव का में लाज जाती है धन्यवाद